हेलो स्टूडेंट तो चलिए आज हम लोग न्यू टॉपिक स्टार्ट करेंगे जिसका नाम क्या है? साइक्लोट्रॉन। ठीक है स्टूडेंट, तो साइक्लोट्रॉन क्या होता है? तो साइक्लोट्रॉन एक डिवाइस है, है ना, बट ये डिवाइस हम बनाते क्यों हैं? ठीक है, तो देखिए मान लीजिए कि स्टूडेंट हमारे पास एक हेवी न्यूक्लियस है, है ना, क्या है? हेवी न्यूक्लियस। ठीक है, तो हम लोग इस हेवी न्यूक्लियस को क्या करना चाहते हैं? ब्रेक करना चाहते हैं, मतलब तोड़ना चाहते हैं, और इसको तोड़ के इसके छोटे-छोटे पार्ट्स की हम लोग स्टडी करना चाहते हैं। ठीक है student, but we know that जो हमारा न्यूक्लियस होता है वो टोटली पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल से भरा पड़ा होता है, है ना। तो अगर एक पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल को यहाँ पे ब्रेक करना है तो उसके लिए हमको क्या चाहिए? एक पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल चाहिए। ठीक है, तो मान लीजिए हम लोग एक चार्ज पार्टिकल लेते हैं और ये कैसा चार्ज पार्टिकल है? Positively charge particle. Let us suppose proton हो सकता है, अल्फा पार्टिकल, ड्यूट्रॉन, है ना, these are positively charge particle. तो हम लोग को हेवी न्यूक्लियस को ब्रेक करना है और इसको ब्रेक करने के लिए हम लोग क्या लिए, एक पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल को लेते हैं। ठीक है, और ये जो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल है, इस पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल को हम लोग बहुत हाई वेलोसिटी देते हैं। ठीक है, और ये हाई वेलोसिटी हम कहाँ से दे सकते हैं? तो उसके लिए हम एक डिवाइस बनाते हैं और उस डिवाइस को ही हम क्या बोलते हैं? साइक्लोट्रॉन। तो साइक्लोट्रॉन क्या करता है? तो इस पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल को बहुत हाई वेलोसिटी देता है, मतलब इसको बहुत हाई एनर्जी प्रोवाइड करता है, है ना, जिसके वजह से इसका स्पीड क्या हो जाता है स्टूडेंट? काफ़ी बढ़ जाता है। और फाइनली ये जो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल है वो इस हेवी न्यूक्लियस को जाके क्या करता है? स्ट्राइक करता है। तो हेवी न्यूक्लियस हमारा क्या हो जाता है? ब्रेक हो जाता है। फिर उस हम छोटे-छोटे पार्ट की क्या करते हैं? स्टडी करते हैं। ठीक है, तो चलिए देखिए साइक्लोट्रॉन है ना, तो हमारा टॉपिक क्या है? साइक्लोट्रॉन। तो साइक्लोट्रॉन अभी हम लोग पढ़े हैं कि साइक्लोट्रॉन हम क्यों यूज़ करते हैं, है ना, क्यों बनाते हैं। तो device which is use to give high velocity, है ना, ये and energy to positively charge particle. यानी साइक्लोट्रॉन एक डिवाइस होता है जो क्या प्रोवाइड करता है? तो हाई वेलोसिटी देता है किसको? तो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स को, है ना, और क्या देगा? तो एनर्जी प्रोवाइड करता है। ठीक है, अब देखिए जो साइक्लोट्रॉन है वो कौ-, कौन से प्रिंसिपल पे काम करता है? तो साइक्लोट्रॉन का प्रिंसिपल क्या है? तो पहला प्रिंसिपल है charge particle in electric field is accelerated, है ना। हम लोग क्या पढ़े थे कि अगर मान लीजिए कोई इलेक्ट्रिक फील्ड है, है ना, और इस इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर हम एक चार्ज पार्टिकल को रखेंगे तो यहाँ पे प्रोटॉन का बात करें, मान लीजिए चार्ज पार्टिकल कैसा है? पॉजिटिव। तो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल जो होगा वो इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में क्या करेगा? मूव करेगा, क्योंकि इस पर due to electric field force लगेगा। तो धीरे धीरे इसका वेलोसिटी क्या हो जाएगा स्टूडेंट? बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा, है ना। तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं कि पार्टिकल क्या हो जाएगा? एक्सेलरेट हो जाएगा। ठीक है, सेकेंड बोल रहा है a moving charge in a magnetic field turns and makes a circle. तो हम लोग क्या पढ़े थे कि मान लीजिए हमारे पास एक मैग्नेटिक फील्ड है, है ना, कैसा मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे ले रहे हैं? इनसाइड। तो अगर इस मैग्नेटिक फील्ड में क्यू चार्ज है जिसका वेलोसिटी कितना है? भी। अगर हम इस मैग्नेटिक फील्ड में इसको थ्रो करते हैं तो क्या होता है? इस पर फोर्स लगता है किधर? अन-, ऊपर की तरफ, है ना। और फाइनली ये जो चार्ज पार्टिकल है वो सर्कुलर पाथ में क्या होता है स्टूडेंट, टर्न करना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से जो इस पर फोर्स लगता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मैग्नेटिक फोर्स, और वो कितना होता है, F equal to Q B B sine theta, ठीक है। तो इन्हीं दो प्रिंसिपल पे हमारा कौन काम करता है, साइक्लोट्रॉन, ठीक है। चलिए डिस्क्रिप्शन में देखते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में क्या है स्टूडेंट, तो इसमें हम लोग एक जैसे रोटी बन, रखने वाला जो होता है जिसको हम लोग हॉटपॉट बोलते हैं, है ना, तो जस्ट हॉटपॉट जैसा ही क्या होता है, एक डिवाइस लेते हैं और उस हॉटपॉट को हम लोग क्या करते हैं स्टूडेंट, बीच से कट कर देते हैं। तो जब बीच से काटेंगे तो हमको कुछ ऐसा ही दिखेगा, है ना। बीच से काट के अगर हम उसको अलग करेंगे तो हमको कुछ ऐसा दिखेगा। तो ये डी के जैसा हमको दिखता है, डी शेप का, है ना, इसलिए इसका यहाँ पे नाम भी क्या है, डी जे, है ना। तो फर्स्ट वाला जो होता है स्टूडेंट इसको हम लोग बोलते हैं डी वन, और जो सेकेंड वाला इसको नाम क्या देते हैं स्टूडेंट, डी टू, ठीक है। तो और इन दोनों डिस्क को हम लोग किससे जोड़े हुए हैं, एस टी ऑसिलेटर यानी high tension oscillator AC current से, क्योंकि एसी का स्पेशलिटी क्या है, तो ये कंटिन्यू क्या होता है स्टूडेंट, चेंज होता रहता है। तो मान लीजिए अभी ये डी डी वन को पॉजिटिव अगर पोटेंशियल मिला है तो डी टू क्या है, नेगेटिव पे है। फिर सर्टेन टाइम इंटरवल के बाद ये क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, तो इसको नेगेटिव मिल जाएगा, इसको पॉजिटिव मिल जाएगा। तो इस तरह से ये कंटिन्यू क्या होता है, चेंज होता रहता है, ठीक है। तो दोनों डिस्क को हम लोग एस टी ऑसिलेटर से क्या करते हैं, कनेक्ट करते हैं। अब देखिए स्टूडेंट, इस यहाँ पे हम लोग मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों क्या करते हैं, सेटअप करते हैं। तो मान लीजिए हमारा जो मैग्नेटिक इलेक्ट्रिक फील्ड है, है ना, वो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन हम लोग कुछ इधर मान ले रहे हैं कि ये हमारा डायरेक्शन किसका है, इलेक्ट्रिक फील्ड का, है ना। क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड ये मेटालिक कंडक्टर से बना है तो डेफिनेटली यहाँ इसके अंदर तो कोई इलेक्ट्रिक फील्ड होगा नहीं, है ना। जो भी इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो बाहर होगा। बट इसके अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड है वो मैग्नेटिक फील्ड को हम लोग मान ले रहे हैं, ये जो डॉटेड से शो कर रहे हैं यानी मैग्नेटिक फील्ड किधर की तरफ है, बाहर की तरफ, ठीक है। तो ये हमारा मैग्नेटिक फील्ड हो गया। अब ये मैग्नेटिक फील्ड कहाँ पे है, तो इस डिस्क के अंदर है, ठीक है। बट इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ पे है, बाहर में, और ये जो गैप है इस गैप में होता है, ठीक है। यहाँ पे हम लोग एक पॉइंट ले ले रहे हैं और यहाँ पे एक एस लिख दे रहे हैं, ठीक है। एस क्या है, हीटर है, जो सोर्स ऑफ पॉजिटिव आयन है ना। तो यहाँ पे एक हीटर हम लोग रखे हैं जो पॉजिटिव आयन का क्या है, सोर्स है, यानी कंटिन्यू यहाँ से क्या होना है, पॉजिटिव आयन हमारा निकलते रहेगा। और वो कहाँ पे आएगा, इस गैप में आएगा। तो इस गैप में जो फील्ड है वो फील्ड कौन सा है, इलेक्ट्रिक फील्ड है, है ना। इस गैप में कौन सा फील्ड प्रेजेंट है, इलेक्ट्रिक फील्ड है। तो मान लीजिए यहाँ पे एक चार्ज पार्टिकल है क्यू, और वो क्यू चार्ज पार्टिकल कैसा है, पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल है, ठीक है स्टूडेंट। तो जैसे इस गैप में पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल आएगा क्या होगा, due to this electric field that positively charge particle will be experience force, है ना, कितना, F equal to Q E. और उस F equal to Q E force से क्या होगा, ये पार्टिकल एक्सेलरेट हो जाएगा। क्लियर स्टूडेंट। तो एक्सेलरेट होके जाएगा किधर, तो ये धीरे धीरे इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट करेगा। तो ये हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन है ना। तो ये धीरे धीरे इसका वेलोसिटी बढ़ेगा और डी टू की तरफ क्या करेगा, ये मूव करेगा, है ना।
ठीक है? और धीरे धीरे ये कहाँ पे इंटर करेगा? तो डी टू में इंटर करेगा। अब जैसे ही डी टू में इंटर करेगा तो इसके अंदर तो मैग्नेटिक फ़ील्ड क्या एब्सेंट है। तो इस चार्ज पार्टिकल पे कोई फोर्स नहीं लगेगा। मतलब इसका वेलोसिटी क्या होगा स्टैंड बढ़ना बंद हो जाएगा, है ना? जो भी स्पीड होगा वो कहाँ तक होगा? इस सरफेस तक। इसके बाद इसका वेलोसिटी में कोई चेंज नहीं आएगा। मतलब इस डिस्क के अंदर ये पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल जो है वो कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ क्या होगा? इंटर करेगा, है ना? बट इसके डिस्क के अंदर क्या है? मैग्नेटिक फ़ील्ड है। अब वो मैग्नेटिक फ़ील्ड क्या करेगा? तो इसको टर्न कराता है है ना? अभी हम लोग पढ़े थे कि मैग्नेटिक फ़ील्ड क्या कराता है? पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल को या जो भी है है ना? उसको क्या करेगा? टर्न कराएगा। तो ये जो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल है वो क्या करता है student? Due to magnetic field ये टर्न करता है और हाफ़ साइकिल मूव कर जाता है है ना? अब जैसे ये इसके बाद फिर से ये डी से क्या होगा? बाहर आएगा। तो बाहर कहाँ पे आएगा? गैप में। तो जितना देर पे ये यहाँ से यहाँ तक पहुँचता है उतने ही देर में ये जो एस टी ऑसिलेटर है ये क्या हो जाता है स्टूडेंट? ऑसिलेट हो जाता है, ठीक है। अभी इधर प्लस था, इधर क्या था? माइनस था इनिशियली। बट जैसे ये हाफ सर्कल को सेमी सर्कल कंप्लीट करता है इतने ही टाइम इंटरवल में क्या होता है स्टूडेंट? ये एस टी ऑसिलेटर ऑसिलेट कर जाता है। जब ये ऑसिलेट कर जाएगा तो मैग्नेटिक फ़ील्ड का डायरेक्शन क्या हो जाएगा? अपोजिट हो जाएगा, राइट टू लेफ्ट। तो अगेन जब ये इलेक्ट्रॉन क्या होगा, पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल जो है इस गैप में आएगा तो फिर से इलेक्ट्रिक फ़ील्ड का डायरेक्शन ऐसा ही मिलेगा, है ना। इलेक्ट्रिक फ़ील्ड का डायरेक्शन कैसा हो जाएगा? ऐसा। तो फिर से फोर्स लगना उस पर स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। अब वो फिर से फोर्स की वजह से उसका स्पीड क्या होगा? बढ़ना स्टार्ट होगा और फिर बढ़ते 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 उस ये कहाँ पे आ जाएगा? डी टू पे। अब ये डी वन पे, हम्म, अब ये जब इसके अंदर इंटर करेगा तो फिर से इलेक्ट्रिक फ़ील्ड एब्सेंट हो जाएगा, तो उस पर कोई फोर्स लगना, कोई फोर्स नहीं लगेगा, ठीक है। तो फिर वो कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ इस डी डी वन के अंदर क्या होगा? इंटर करेगा। बट ये जो मैग्नेटिक फ़ील्ड है अगेन उस पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल को क्या कराएगा स्टूडेंट? टर्न कराएगा, ठीक है। फिर ये सेमी सर्कल कंप्लीट करने के बाद फिर से ये कहाँ पे आएगा? गैप में, और उतने ही देर में ये एस टी ऑसिलेटर क्या हो जाएगा? ऑसिलेट हो जाएगा, है ना। तो फिर इस पर क्या आ जाएगा? यहाँ पे यहाँ पे क्या आ गया था? प्लस से माइनस, फिर इस पे प्लस आ जाएगा और इसमें क्या हो जाएगा? फिर से माइनस। तो फिर से इलेक्ट्रिक फ़ील्ड का डायरेक्शन लेफ्ट टू राइट, तो फिर इसका वेलोसिटी क्या होगा? बढ़ना स्टार्ट होगा। तो इस तरीके से ये जो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल है वो डी वन से कहाँ पे एंटर करता है? डी टू पे, फिर डी टू से, है ना, ऐसा ही चलता रहता है, D one D two D two D one, ठीक है स्टूडेंट। और फाइनली इसका धीरे धीरे इसका वेलोसिटी क्या होता है स्टूडेंट? बढ़ता चला जाता है, है ना। इसका वेलोसिटी कंटिन्यू क्या होता है? इंक्रीज होता चला जाता है। और इंक्रीज होते होते इसका वेलोसिटी इतना हाई हो जाता है कि लास्ट में ये जब इस सरफेस को टच करता हुआ जाएगा तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एक विंडो लगाते हैं और इसी विंडो के पास क्या करते हैं स्टूडेंट, अपना जो है जिस भी पार्टिकल्स को यहाँ पे ब्रेक करना है, जैसे हैवी न्यूक्लियस को यहाँ पे सेट करते हैं, ठीक है। तो इसका वेलोसिटी बढ़ते बढ़ते बहुत हाई हो जाता है और लास्ट में अंत में ये क्या हो जाता है स्टूडेंट, इस विंडो से होके ये बाहर निकलता है, है ना, बहुत हाई वेलोसिटी के साथ। अब यहाँ पे हम लोग अपना टारगेट को सेट करते हैं तो वो उस टारगेट को क्या करता है, हिट करता है और फाइनली वो टारगेट हमारा क्या हो जाता है, ब्रेक हो जाता है, ठीक है। तो ये हमारा डिस्क्रिप्शन था कि फाइनली हम लोग यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड का सेटअप होता है जो both are perpendicular to each other. तो एक जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो चार्ज पार्टिकल के स्पीड को बढ़ाता है, है ना, वेलोसिटी को बढ़ाता है, और दूसरा जो मैग्नेटिक फील्ड है वो उसको क्या करता है स्टूडेंट, टर्न करने में हेल्प करता है, और धीरे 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 उसका सर्कल भी बड़ा होता जाता है, स्पीड भी बढ़ता चला जाता है, है ना। और फाइनली वो क्या होता है, टारगेट को जाके हिट करता है और टारगेट को ब्रेक कर देता है, ठीक है। देखिए उसी को यहाँ पे थ्योरी में लिखे हैं, two hollow half cylinder made of high conductive metal known as disc. उसको क्या बोलते हैं, डीज बोलते हैं, which are kept in horizontal level facing each other, एक दूसरे के सामने क्या होता है, रखा होता है, है ना। At the centre S is a source of positive ion which makes a heater, है ना। जो हमारा एस होता है वो पॉजिटिव आयन्स का क्या होता है स्टैंड, सोर्स होता है, ठीक है। तो वो हमारा पॉजिटिव आयन का सोर्स हो गया जो कंटिन्यू क्या करता है, पॉजिटिव आयन प्रोड्यूस करता रहता है, ठीक है। And magnetic field is created between the two discs, और दोनों डीज के बीच में क्या होता है, अंदर में मैग्नेटिक फील्ड होता है, ठीक है। Now this two discs are connected to S T oscillator, दोनों डीज को हम लोग एस टी ऑसिलेटर से क्या करते हैं, कनेक्ट कर देते हैं, है ना। It would help in changing polarity, वो क्या चीज़ में हेल्प करता है, तो पोलरिटी को चेंज करता है। पोलरिटी मतलब एक बार डी वन पॉजिटिव तो डी टू नेगेटिव, है ना, फिर नेक्स्ट टाइम में डी टू पॉजिटिव तो डी वन क्या हो जाता है, नेगेटिव हो जाता है, ठीक है। तो वही लिखा है, if D one is in negative positive potential तो then D two is negative potential and at same time and so on. इसी तरह से वो कंटिन्यू क्या होता है, चलता रहता है, ठीक है। अब देखिए वर्किंग में, तो वर्किंग में क्या है, suppose, uh, positive ion enter the gap between the discs, है ना, दोनों डीज के बीच में क्या होता है, पॉजिटिव आयन हमारा इंटर करता है। तो since D one is positive, D two is negative होता है, then electric field between them, है ना, तो उनके बीच क्या होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, और उस इलेक्ट्रिक फील्ड के वजह से क्या होगा, उस पर फोर्स लगेगा, और फोर्स लगने के वजह से वो जो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल होता है वो इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में क्या होता है, मूव करना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। अब देखिए because of this force charge particle get accelerated, है ना, वो फोर्स के वजह से चार्ज पार्टिकल क्या हो जाएगा, एक्सेलरेट हो जाएगा। Because of acceleration the speed increases, है ना, अब जब एक्सेलरेट हो गया इसका मतलब क्या हो गया स्टूडेंट, उसका वेलोसिटी स्पीड इंक्रीज हो गया, है ना। And it enters D two, और डी टू में इंटर करता है। Since Ds are an enclose container and so the value of electric field is zero, the force become zero. अब उसके जो हमारा डीज होता है वो किसका बना होता है, मेटालिक कंडक्टर का बना होता है। तो मेटालिक कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, एब्सेंट होता है। तो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल पे डीज के अंदर कोई फोर्स नहीं लगेगा, है ना। But there is a magnetic field, but उसके अंदर क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड होता है, which turn the charge particle and particle makes a semi circle and comes to gap and vice versa. तो इस तरीके से वो हमारा कंटिन्यू काम होता रहता है किसके अंदर, डीज के अंदर, ठीक है। अब हम लोग आगे कैलकुलेशन देखते हैं, ठीक है, कि जो हमारा सर्कल बन रहा है उसका रेडियस कितना होगा, ठीक है, उस टाइम पीरियड कितना लेगा, एंगुलर वेलोसिटी कितना होगा, ठीक है, ये सब सारे टर्म्स को हम लोग यहाँ पे कैलकुलेट करने वाले हैं।
देखिए तो कैलकुलेशन में क्या है कि ये charge particle moving charge moving particle is in magnetic field rotate make a circular motion where magnetic force act as centripetal force. यानी यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, फोर्स, है ना। तो मैग्नेटिक फोर्स क्या होगा, जो मैग्नेटिक फोर्स होता है स्टूडेंट वो सेंट्रीपेटल फोर्स की तरह क्या होता है, एक्ट करता है, ठीक है। यानी हम बोल सकते हैं कि एफ बी जो होगा वो क्या हो जाएगा स्टूडेंट, एफ सी के इक्विवेलेंट हो जाएगा, है ना। तो मैग्नेटिक फोर्स कितना होता है, क्यू भी बी हो जाता है, और सेंट्रीपेटल फोर्स कितना होता है, M V square upon R, ठीक है। तो भी भी यहाँ से कैंसिल हो जाएगा। देन अगर हम आर फाइंड करना चाहें तो आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, M V upon Q B. Clear student. यानी जो हमारा चार्ज पार्टिकल है जो सर्कुलर पाथ फॉर्म कर रहा है, इसका रेडियस मान लेते हैं आर, तो आर, आर कितना हो जाएगा, M V upon Q B हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए जो हमारा आर है रेडियस, है ना, वो रेडियस किस पे डिपेंड कर रहा है, तो रेडियस जो है वो स्टूडेंट किस पे डिपेंड कर रहा है, वेलोसिटी पे, है ना। यानी जो आर होगा वो आर डिपेंड्स ऑन वेलोसिटी, ठीक है। तो velocity of a charge particle, charge particle के वेलोसिटी पे क्या कर रहा है, वो डिपेंड कर रहा है। बी हमारा तो कांस्टेंट होगा, ठीक है। क्यू का वैल्यू भी चेंज होने वाला नहीं है, M mass of the proton या पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल तो वो भी चेंज होने वाला नहीं है। तो फाइनली जो हमारा आर है वो किस पे डिपेंड कर रहा है, वी पे डिपेंड कर रहा है, यानी therefore R directly proportional V. अगर चार्ज पार्टिकल का वेलोसिटी क्या होगा स्टूडेंट, बढ़ेगा तो उसका रेडियस भी क्या होगा, धीरे धीरे बढ़ेगा, ठीक है। अगर चार्ज पार्टिकल का वेलोसिटी कम हो जाएगा तो रेडियस क्या हो जाएगा, यहाँ पे कम हो जाएगा, ठीक है। यानी जो रेडियस है वो डिपेंड कर रहा है किस पे, वेलोसिटी पे, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हम लोग यहाँ से अगर वेलोसिटी है पता हो गया, आर पता हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग एक रिलेशन पढ़े होंगे, relation between linear velocity and angular velocity. तो देयरफॉर भी इक्वल टू क्या हो जाता है स्टूडेंट, ओमेगा आर हो जाता है। तो यहाँ से हम लोग निकाल सकते हैं एंगुलर वेलोसिटी, ठीक है। तो जहाँ पे भी है वहाँ पे क्या पुट कर देंगे, ओमेगा आर, ठीक। तो R equal to, therefore R equal to M V upon Q B, है ना। तो एम भी के जगह क्या पुट कर देंगे, देखिए ओमेगा आर, तो omega R upon Q B, ठीक है। तो देखिए ये जो हमारा आर आर है वो कैंसिल हो जाएगा, ठीक ना। तो क्या मिलेगा देखिए, Q B equal to M omega, यानी देयरफॉर हम लोग लिख सकते हैं angular velocity omega equal to Q B upon M, ठीक है। ये हमारा क्या निकल के आया, एंगुलर एंगुलर वेलोसिटी, ठीक है स्टूडेंट, ये एंगुलर वेलोसिटी का फॉर्मूला आ गया, क्लियर। अब हम लोग यहाँ से टाइम पीरियड भी निकाल सकते हैं, तो टाइम पीरियड कितना होगा, तो देयरफॉर टाइम पीरियड, ठीक है, यानी कितना टाइम ले रहा है वो, सर्कल में रोटेट कर रहा है तो कितना टाइम ले रहा है, तो टाइम पीरियड क्या हो जाता है, टी इक्वल टू टाइम का वैल्यू यहाँ से हम लोग निकाल सकते हैं। देखिए ओमेगा, तो ओमेगा इक्वल टू क्या हो जाता है, टू पाई बाई टी, है ना, तो टी इक्वल टू क्या हो जाएगा, टू पाई अपॉन ओमेगा, ठीक है, तो two pi upon omega, clear student. आप ओमेगा कितना है, क्यू बी अपॉन एम, तो पुट कर देंगे तो टू पाई, तो यहाँ पे एम ऊपर चला जाएगा, है ना, और क्यू बी क्या हो जाएगा नीचे, तो T equal to two pi M upon Q B, ये हमारा आ गया। अब देखें यहाँ पे जो टाइम है वो किस पे डिपेंड कर रहा है, आर पे डिपेंड नहीं कर रहा है, मास तो ठीक है, क्यू बी ये कांस्टेंट क्वांटिटी है, है ना, यानी जो टाइम है, time is independent, independent of R, ठीक है, जो भी रेडियस होगा वो उस रेडियस से क्या हो जाएगा, इंडिपेंडेंट होगा, टाइम पीरियड जो है वो रेडियस पे डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। चलिए और आगे बढ़ते हैं धीरे धीरे इस पे। टाइम पीरियड हम लोग निकाल चुके हैं, अब देखते हैं फ्रीक्वेंसी कितना होगा, ठीक है। तो देखिए फ्रीक्वेंसी यानी वो एक सेकेंड में कितना साइकिल कंप्लीट करता है, ठीक है स्टूडेंट। तो फ्रीक्वेंसी, तो फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला क्या हो जाता है, nu equal to one upon time period, है ना। अभी टाइम पीरियड कितना है, two pi M upon Q B, तो पुट कर देंगे तो यहाँ पे क्यू बी जो है वो ऊपर चला जाएगा, ठीक, तो Q B upon two pi M, ये हमारा क्या आ गया फ्रीक्वेंसी, यानी frequency equal to Q B upon two pi M हो गया, ठीक है स्टूडेंट। चलिए तो देखिए ये जो फ्रीक्वेंसी आया यहाँ पे साइक्लोट्रॉन को हम लोग पढ़ रहे हैं, इस इसलिए इस फ्रीक्वेंसी को यहाँ पे क्या बोलते हैं हम लोग, साइक्लोट्रॉन फ्रीक्वेंसी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, वेलोसिटी निकाल सकते हैं हम लोग, तो therefore velocity of a charge particle, कि जो हमारा चार्ज पार्टिकल है वो कितने वेलोसिटी से रोटेट कर रहा है, है ना। तो अगेन उसी फार्मूला को ले लेते हैं जो F B equal to F C था, यानी Q V B equal to M V square upon R, तो भी भी कैंसिल हो जाएगा, है ना, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो then Q B R equal to M V, ठीक है। तो therefore V equal to Q B R upon M, ये हमारा वेलोसिटी का फॉर्मूला आ गया, ठीक है। अब देखिए ये जो वेलोसिटी है वो किसका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, बी का, है ना। यानी मैग्नेटिक फील्ड अगर हमारा बढ़ेगा तो वेलोसिटी क्या होगा स्टूडेंट, बढ़ जाएगा। जैसे जितना ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड होगा उतना ज़्यादा फोर्स लगेगा तो उसका वेलोसिटी क्या होगा, उतना ज़्यादा होगा, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर हमको वेलोसिटी पता है तो उसका काइनेटिक एनर्जी भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ से काइनेटिक एनर्जी का निकाल लेते हैं। तो काइनेटिक एनर्जी कि जो हमारा पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल है वो मूव कर रहा है तो उसके पास कितना काइनेटिक एनर्जी होगा, ठीक है। तो काइनेटिक एनर्जी यानी के इक्वल टू फार्मूला क्या हो जाता है, हाफ एम वी स्क्वायर, है ना। तो हाफ एम वी, वी अभी निकालें, Q B R upon M, तो सबका स्क्वायर हो जाएगा। तो Q square B square R square upon M square, तो एक एम कट जाएगा, है ना। तो half Q square B square R square upon M, ये क्या निकल गया, काइनेटिक एनर्जी, ठीक है। देखिए तो जो हमारा काइनेटिक एनर्जी है वो किस पे डिपेंड कर रहा है, बी पे, यानी मैग्नेटिक फील्ड पे, और आर रेडियस पे। जितना ज़्यादा रेडियस उतना ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, लिमिटेशन ऑफ साइक्लोट्रॉन, यानी जो साइक्लोट्रॉन है उसका लिमिटेशन क्या होता है। तो पहला लिमिटेशन क्या है कि it is suitable only for accelerating heavy particles, है ना। ये जो साइक्लोट्रॉन है वो किसके लिए सूटेबल है, ओनली हैवी पार्टिकल के लिए, जैसे प्रोटॉन हो गया, ड्यूट्रॉन हो गया, अल्फा पार्टिकल्स यानी पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स के लिए, क्योंकि इनका मासेस क्या होता है, ज़्यादा होता है। द अनचार्ज्ड पार्टिकल्स यानी जो अनचार्ज्ड पार्टिकल्स होते हैं कैन नॉट बी एसलेटेड, है ना। तो अनचार्ज पार्टिकल क्या हो सकता है, एसलेट नहीं होगा, जैसे न्यूट्रॉन है। क्यों? क्योंकि अगर हम इस पे, इसके पास कोई चार्ज नहीं होता है, तो अगर हम इसको मैग्नेटिक फील्ड में या इलेक्ट्रिक फील्ड में रखेंगे तो उस पर कोई फोर्स नहीं लगेगा। Third, it is not suitable for electron, है ना। जो ये डिवाइस साइक्लोट्रॉन है वो इलेक्ट्रॉन के लिए सूटेबल नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? तो because the because the mass of the electron is small, है ना। इलेक्ट्रॉन का मास क्या होता है, बहुत कम होता है, तो इस पर थोड़ा सा भी फोर्स लगता है तो इसका स्पीड क्या हो जाता है, बहुत फास्ट हो जाता है, है ना। तो वो एस टी ऑसिलेटर के ऑसिलेट होने से पहले ही क्या हो जाता है, गैप में इंटर हो जाता है। तो it so it will get out of step very fast, ये बहुत जल्दी ही आउट ऑफ स्टेप हो जाता है। देखिए नेक्स्ट है यूज़ ऑफ साइक्लोट्रॉन, कि साइक्लोट्रॉन का हम यूज़ कहाँ पे करते हैं, तो आर्टिफिशियल ट्रांसमुलेशन में करते हैं, है ना। बम्बार्ड द एटॉमिक न्यूक्लियाई, जो अभी हम लोग पढ़ रहे थे स्टार्टिंग में बताए थे कि न्यूक्लियस को क्या करना होता है, तोड़ना होता है, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग को एक पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल चाहिए, उसको हम काफ़ी हाई वेलोसिटी देते हैं, और वो किस डिवाइस से हम ऐसा काम कर सकते हैं, साइक्लोट्रॉन से। Use to adds ions into the solid, और नेक्स्ट हमारा क्या है स्टूडेंट, एटॉमिक रिएक्टर्स, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को साइक्लोट्रॉन समझ में आ गया होगा। Thanks for watching.